आज हम बात करने वाले हैं काउंटिंग ऑफ फिगर्स की। तो काउंटिंग ऑफ फिगर्स में सबसे पहले हमारे पास आता है ट्रायंगल, और उसमें भी हमारा आता है type one, when the triangle is divided vertically. यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखें तो हमने हर ट्रायंगल को वर्टिकल लाइन से डिवाइड किया है कई सेक्शन में, ठीक, उसको कई हिस्से में हमने डिवाइड कर दिया है विद वर्टिकल लाइन। तो देखो पहला जो हमारा फिगर है उसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, पहला और दूसरा। दूसरे वाले को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, तीसरे वाले को हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है, और चौथे वाले को हमने सेवन पार्ट में डिवाइड किया है। अब हमारे सामने क्या होता है कि हमसे प्रश्न पूछा जाता है कि इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, ठीक। हमें एक फिगर कोई दे देगा, जैसे इसमें हमारे पास चार फिगर्स बने हैं, इसमें से कोई भी एक फिगर हमको दे देगा और हमसे पूछ लिया जाएगा कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं। अगर मान लो हमारे सामने ये फिगर दे दिया और हमसे पूछ लिया कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं, तो हम कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो जो हमारा पहला क्वेश्चन है, इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास दो ट्रायंगल्स तो ये हो जाएंगे, फर्स्ट और सेकेंड, और तीसरा हमारा ये बड़ा वाला हो जाएगा। तीसरा हमारा कौन सा हो जाएगा, बड़ा वाला। दूसरे में अगर हम ध्यान दें तो हमारे पास एक ट्रायंगल तो ये हो जाएगा, दूसरा ये, तीसरा ये, और चौथा ये बड़ा वाला हो जाएगा, ठीक। और देखो अब हमारा वन और टू को मिलाकर एक ट्रायंगल बनेगा, वन और टू को भी मिलाकर एक ट्रायंगल हमारा बनेगा। जैसे वन और टू को देखो, वन और टू को मिलाकर भी हमारा एक ट्रायंगल बनेगा। जैसे वन और टू को हमने मिला लिया, ऐसे हमारा एक ट्रायंगल बनेगा, ठीक। तो ये कितना हो गया हमारे पास, पांच ट्रायंगल। वैसे ही टू और थ्री को मिलाकर एक ट्रायंगल हमारे पास बनेगा, तो हमारे पास कितने ट्रायंगल हो जाएंगे, छह ट्रायंगल, ठीक। अब इसी तरीके से अगर हम इसमें देखें, इस वाले में, तो इसमें हमारे पास टेन ट्रायंगल बनेंगे। कैसे, एक तो ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, और पांचवा बड़ा वाला, पांचवा बड़ा वाला। और वन और टू को मिला के एक बनेगा, टू और थ्री को मिलाकर एक बनेगा, थ्री और फोर को मिला के एक बनेगा, कितने हो गए, एट। वैसे ही वन, टू और थ्री को मिला के एक बनेगा, और टू, थ्री और फोर को मिला के एक और बनेगा। इस तरीके से टोटल हमारे पास कितने हो जाएंगे, एट ट्रायंगल्स। लेकिन अभी तो मान लो हमारे पास यहाँ पे दो पार्टीशन थे, यहाँ पे तीन पार्टीशन हुआ था, यहाँ पे हमारे पास चार पार्टीशन हुए थे। लेकिन क्या, लेकिन तब, तब क्या होगा जब हमारे पास चार से ज़्यादा, मान लो हमारे पास दस, बीस, तीस, चालीस पार्टीशन अगर मान लो ऐसे हुए होंगे, तो हम कैसे काउंट करेंगे? तब एग्जाम्स में हम इसे काउंट नहीं कर पाएंगे, इतने हमारा बहुत टाइम चल जाएगा और हम काउंट भी नहीं कर पाएंगे, ठीक। इसके लिए फार्मूला होता है। अब इसके लिए फार्मूला क्या है, देखो जो numbers of, number of triangles निकालने का फार्मूला है वो क्या है, एन इंटू में एन प्लस वन बाई में टू। यहाँ पे एन क्या है? एन हमारा है नंबर ऑफ पार्टीशंस। जैसे यहाँ पे कितने पार्टीशन हुए हैं? दो, या कितने भाग हुए हैं? दो भाग हुए हैं। एन हमारा हो गया नंबर ऑफ भाग, एक दो। यहाँ पे कितने हुए हैं? यहाँ पे तीन भाग हुए हैं हमारे ट्रायंगल के, तीन हिस्से हुए हैं। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री। यहाँ पे हमारे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स जो हैं कितने पार्ट में डिवाइड हुए हैं? फोर पार्ट में। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? फोर। यहाँ पे कितने पार्ट में डिवाइड हुए हैं? सेवन पार्ट में। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी? सेवन। तो देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन हम इस फॉर्मूले से। देखो पहले वाले में हमारा एन की वैल्यू क्या है? टू। तो टू इंटू में टू प्लस वन कितना हो जाएगा? थ्री। बाई में टू कितना आ गया? थ्री। सेकंड वाले को अगर हम देखें तो हमारे कितने हिस्से हुए हैं? थ्री। थ्री इंटू में थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा? फोर। बाई में टू कितना हो जाएगा? सिक्स। थर्ड वाले को अगर हम देखें, थर्ड वाले कितने हिस्से हुए हैं? फोर हिस्से हुए हैं। तो फोर इंटू में फोर प्लस वन कितना हो जाएगा? फाइव। बाई में टू कितना हो जाएगा? टेन। वैसे अगर हम फोर्थ वाले को देखें, ये हमारा थर्ड वाला हो गया। हम फोर्थ वाले को अगर ध्यान दें तो फोर्थ वाले में हमारे कितना हिस्सा हुआ है? सेवन हिस्से हुए हैं, तो सेवन पार्टीशन हुआ है। तो सेवन इंटू में सेवन प्लस वन कितना हो जाएगा? एट। बाई में टू, तो कितना हो जाएगा? सेवन इंटू में फोर कितना हो जाएगा? Twenty eight. अब ध्यान दो, देखो यहाँ पे ट्वेंटी एट हिस्से हुए हैं। अगर एग्जाम्स में हम इसे काउंट करना, काउंट करने बैठेंगे तो हम इसे काउंट नहीं कर पाएंगे। ये तो हमारा हो गया एक मेथड इसे निकालने का। दूसरा मेथड क्या है? देखो दूसरा मेथड ये है कि हमारे पास जितने भी पार्टीशन हुए हैं सबकी हम नंबरिंग कर देंगे। सबकी हम क्या कर देंगे? नंबरिंग। जैसे हमने यहाँ पे नंबरिंग कर दी है one two, one two three, one two three four, one two three four five six seven, ठीक। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इन सबको ऐड कर देना है। जैसे टू प्लस वन कितना हो जाएगा? थ्री, ठीक। टू थ्री प्लस में टू प्लस में वन कितना हो जाएगा? सिक्स। वन प्लस में टू थ्री, थ्री प्लस में थ्री सिक्स, सिक्स प्लस में फोर कितने हो जाएंगे? टेन। उसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन प्लस में टू थ्री, थ्री प्लस में थ्री सिक्स, सिक्स प्लस में फोर टेन, टेन प्लस में फाइव फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस में six twenty one and twenty one plus में सेवन ट्वेंटी एट। ये तो हमारा हो गया दूसरा, दूसरा तरीका, ठीक। दूसरे तरीके में क्या करना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालने का फॉर्मूला क्या है? समेशन, समेशन, ठीक। I is equal to one से लेकर एन तक, ठीक। और यहाँ पे आई हो जाएगा। ये हमारा हो गया दूसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है, हम तीसरा तरीका भी सेम है, हमें, हमें कुछ करना नहीं है। ऐसे ही नंबरिंग करने बाद, नंबरिंग करने बाद यहाँ पे जो भी नंबर आएगा लास्ट में जो भी नंबर आएगा, जैसे यहाँ पे फोर आया, यहाँ पे थ्री आया, यहाँ टू आया, यहाँ पे सेवन आया, हमें कुछ नहीं करना है। इसमें एक बढ़ाकर, जैसे थ्री है, थ्री में एक बढ़ा देंगे क्या हो जाएगा? फोर, तो थ्री फोर या ट्वेल्व बाई में टू सिक्स, टू है, टू में एक बढ़ा देंगे तो टू, टू में एक बढ़ाएंगे क्या हो जाएगा? थ्री, तो टू थ्री जा सिक्स बाई में टू। कैसे करना है देखो, यहाँ पे टू आया, टू में एक बढ़ा देंगे, कितना हो जाएगा? थ्री, बाई में टू कितना हो जाएगा? थ्री। यहाँ पे क्या है हमारा? थ्री, थ्री के आगे हम एक बढ़ा देंगे, कितना हो जाएगा? फोर, बाई में टू सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे कितना है? फोर, फोर में हम एक बढ़ा देंगे, क्या हो जाएगा? फाइव, बाई में टू कितना हो जाएगा? टेन। यहाँ पे कितना है? सेवन, सेवन में एक बढ़ा देंगे, बाई में टू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी एट। ये हो गया हमारा टाइप वन, जहाँ पे हमारे जो ट्रायंगल होते हैं वो वर्टिकली डिवाइड होते हैं। अब टाइप हमारा सेकंड क्या है, जब हम ट्रायंगल को हॉरिजॉन्टली डिवाइड करते हैं, ठीक। टाइप सेकंड में हमारा क्या है, जब हम ट्रायंगल को हॉरिजॉन्टली डिवाइड करते हैं। देखते हैं अपना सेकंड टाइप हम, सेकंड टाइप जब हम ट्रायंगल को हॉरिजॉन्टली डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा हॉरिजॉन्टल। अब देखो हमारे पास जितने भी ट्रायंगल्स हैं इसको हम, अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन से डिवाइड करते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन से, जैसे यहाँ पर हमारे पास मान लो एक लाइन हमने खींचा, ठीक, यहाँ पे अगर मान लो हम यहाँ पर हमने दो लाइन खींचा, यहाँ पे हमने तीन लाइन खींचा, यहाँ पे अगर हम मान लो हम एक दो तीन चार पाँच ऐसे हमने इतनी लाइन खींची, ठीक। अब अगर हमसे ये कहा जाए कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखो सबसे सिंपल फार्मूला है, सबसे सिंपल फार्मूला क्या है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालने का। नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइन क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइन। जहाँ जितने भी हॉरिजॉन्टल लाइन होंगे उतने ही हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे। जैसे पहले में कितने हमारे पास हॉरिजॉन्टल लाइन है, दो, एक ये एक ये, तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो गए, दो। यहाँ पे कितने हॉरिजॉन्टल लाइन है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो गए, तीन। यहाँ पे कितने, कितने लाइन है, एक दो तीन चार, तो हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो जाएंगे, फोर। यहाँ पे कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल लाइन है, one two three four five six, तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हो जाएंगे, सिक्स। मतलब कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हमारे, अ, क्या होंगे, जितनी नंबर ऑफ हमारे हॉरिजॉन्टल लाइंस होंगे, जितनी भी नंबर ऑफ हमारे हॉरिजॉन्टल लाइंस होंगे उत-, वही उतने ही हमारे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे। In the case when the triangle is divided horizontally, जब हम ट्रायंगल को हॉरिजॉन्टली हम डिवाइड करेंगे तो उसमें जो भी नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे वो किस पे डिपेंड करेंगे, नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइन पे, ठीक। ये हो गया हमारा type number second, type number second हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक। ये हमारा टाइप नंबर सेकंड था।
अब आते हैं अपने हम टाइप नंबर थर्ड पे, जहाँ पे हमारे पास जो ट्रायंगल्स होंगे उनको हम वर्टिकली भी और हॉरिजॉन्टली भी दोनों हिस्से में डिवाइड करेंगे। जहाँ पे हम ट्रायंगल्स को vertically as well as horizontally दोनों तरीके से डिवाइड करेंगे, तो इसका मतलब वो हमारा क्या हो जाएगा, टाइप नंबर थर्ड। ठीक, triangle is divided horizontally as well as vertically. यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास, हॉरिजॉन्टल, ठीक, एंड वर्टिकल। ठीक, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों लाइन से डिवाइड हो जाएंगे। तो देखो अगर मान लो हमने इसको ऐसे डिवाइड कर दिया, ठीक, अब इसको हम एक बार और डिवाइड कर देना है ऐसे, हमने इसे एक बार और डिवाइड कर दिया, एक, दो और तीन, एक, दो, तीन और चार। अब हमें फाइंड करना है कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे। अब अगर हमसे कहा जाए कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं तो हम कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो इसका सिंपल तरीका क्या है, हमने पहला क्या पढ़ा था वर्टिकली, दूसरा हमने पढ़ा हॉरिजॉन्टली, तीसरा पढ़ेंगे कि horizontal as well as vertical. देखो जब हम वर्टिकल वाला पढ़े थे तो हमने नंबरिंग कहाँ की थी, यहाँ पर वन टू। जब हम हॉरिजॉन्टल वाला पढ़े थे हमने नंबरिंग कहाँ की थी, यहाँ पर वन और टू। वैसे ही अब यहाँ पे हम नंबरिंग दोनों जगह करेंगे, इस तरह भी करेंगे और इस तरीके से भी करेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें one two three, one two three four, one two three four five. अब इसका फॉर्मूला क्या है, देखो इसमें जो है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालने का क्या फॉर्मूला है, number of triangles, number of triangles निकालने का फॉर्मूला क्या है, एम इंटू में एन इंटू में एन प्लस वन बाई में टू। मतलब ये एम क्या है, एम है हमारा नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइंस, और ये क्या है हमारा, ये हमारा है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स का फॉर्मूला है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालने का फॉर्मूला है पहले वाले केस का। जब हम वर्टिकली डिवाइड करते हैं उस केस में हम इस फॉर्मूले का यूज करते हैं। अब हमारे पास वर्टिकल मतलब कि हॉरिजॉन्टल लाइन भी है, वर्टिकल लाइन भी है, इसलिए हमने दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब हॉरिजॉन्टल वाला भी number of horizontal lines into में एन इंटू में N plus one by two. तो देखो यहाँ पे number, number of horizontal line कितने हैं, दो, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू इंटू में number of vertical, vertical section कितना है, कितने भाग में हमने डिवाइड किया है, दो भाग में, तो टू इंटू में टू प्लस में वन कितना हो जाएगा थ्री, बाई में टू कितना हो जाएगा सिक्स। तो इसमें कितने ट्रायंगल्स हो जाएंगे हमारे, सिक्स हो जाएंगे। ठीक, इसमें अगर हम ध्यान दें तो हमारे पास कितना हो जाएगा, सेकंड वाले में, सेकंड वाले में हमारे पास क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइंस कितनी हो जाएंगी, एक दो तीन, तो तीन इंटू में कितने हिस्से में डिवाइडेड है, one two three, three into में three plus one four by में टू कितना हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, इसका आंसर क्या हो जाएगा? एटीन। ठीक, अब हम अपना थर्ड देखते हैं। थर्ड में हमारे पास नंबर ऑफ हॉरिजॉन्टल लाइन लाइंस कितनी है? एक दो तीन चार, चार इंटू में कितने हिस्से में डिवाइड हुआ है? One two three four, four into में फोर प्लस वन कितना हो जाएगा? फाइव बाई में टू, तो कितना हो जाएगा? आ, हाँ यहाँ पर ठीक है टू, फाइव टू जा टेन, टेन फोर जा फोर्टी। कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे हमारे? फोर्टी ट्रायंगल्स हो जाएंगे। ठीक, अब हम देखेंगे अपना फोर्थ वाला। फोर्थ वाले में हमारे पास क्या है, यहाँ पे आ, कितने हॉरिजॉन्टल लाइन है हमारे पास? सिक्स हॉरिजॉन्टल लाइन है। ठीक, सिक्स इंटू में कितने हिस्से में डिवाइडेड है? One two three four five, five हिस्से में, five into five plus one, six by में टू कितना हो जाएगा? टू थ्री जा, ठीक, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी। इस यहाँ पे हमारे पास कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे? नाइन्टी नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हो जाएंगे। ये हो गया हमारा type number third, when the triangle is divided horizontally as well as vertically. ठीक।